जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Unacademy में। This is Manvendra Pratap Singh and let's start today's the Hindu news analysis. बज गए हैं सुबह के 6:30 और लेकर आ चुका हूं मैं आप लोगों के लिए हमारा आज का न्यूज़पेपर का डिस्कशन। एक बात हम सब कर दो, बता दो, कोई टेक्निकल इशू नहीं है, कोई समस्या नहीं है, and after that we will continue our session. ठीक है, तो I think everything is fine, everything is clear और कोई समस्या नहीं है, कोई टेक्निकल इशू नहीं है, we can start our session, है ना। तो ठीक है, I let me check once. तो yes, we are live and let's start today session. चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के सेशन की बिना समय गंवाए हुए। और सेशन की शुरुआत हमारे डेली की तरह मोटिवेशन थॉट से होने वाली है। और आज का जो मोटिवेशन थॉट है बड़ी शानदार बात करता है। क्या लिखा हुआ है? Learn from the mistakes of others, you can not live long enough to make them all yourself. ये एक बात है और ये आपको समझनी होगी। हम लोग क्या सोचते हैं ना कि इंसान सिर्फ जो खुद से गलती करता है बस उसी से सीख सकता है, but this is not true. आप जो है दूसरों की गलती से भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। आप देखिए बहुत सारे टॉपर्स के वीडियोस देखते होंगे, आप अलग-अलग टॉपर्स की बातें सुनते होंगे। एक चीज आपको जो समझनी होगी ना, वो ये समझनी होगी कि अगर कोई बताता है कि भाई मेरे से ये गलती हुई है, तो आप उस चीज को समझिए और आप उनकी गलतियों से भी सीख के अपने अंदर चेंज ला सकते हैं। देखो गलती आप करो बहुत अच्छी बात है, आप उससे सीखोगे, लेकिन एक गलती को 50 बार करने का कोई मतलब नहीं है। और बहुत सारी गलती ना कर पाओ, इससे बचो, है ना। गलती क्यों करनी है, अगर अपन बच सकें तो बचते हैं ना। तो दूसरों ने अपने लाइफ में जो मिस्टेक्स करी हैं हमें उनसे सीखना है और हमें उससे सीखते हुए आगे बढ़ना है। ठीक है, खुद गलती करके सीख रहे हो अच्छी बात है, <coughs> सॉरी गाइस, पर दूसरे जो गलती कर रहे हैं अगर आप उनसे भी सीख लेते हो तो अच्छा है ना, आप वो गलती दोहराओगे नहीं, तो आपको खुद से भी वो गलती करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद गाइस, अगर आपने अभी तक इंडिया का best learning platform Unacademy download नहीं किया है तो पता नहीं किस चीज का वेट कर रहे हो भाई, जाओ इसको डाउनलोड करो। इंडिया के बेस्ट टीचर्स तुम्हें यहाँ पे पढ़ाते हैं, इनसे पढ़ने की अपॉर्चुनिटी को मत गंवाओ। Unacademy की जो ये ऐप है ये आपको Play Store, Google Store, App Store and as well as Play Store दोनों जगह पे मिल जाएगी। आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। इंडिया के बेस्ट टीचर्स आपको यहाँ पे पढ़ाते हैं। आप Unacademy का प्लस Subscription ले सकते हैं, आप Unacademy का आइकॉनिक Subscription ले सकते हैं। What is the difference between plus and iconic subscription? तो बहुत ही छोटा सा डिफरेंस नहीं है, काफी बड़ा डिफरेंस है। डिफरेंस ये है कि प्लस में भी क्लास देखने को मिलेगी, आइकॉनिक में भी देखने को मिलेगी।
बट आइकॉनिक में you can ask your doubt to your personal mentor. आप अपने आंसर राइटिंग को चेक करा सकते हो, आप समय समय पे गाइडेंस ले सकते हो, तो वो पॉसिबल होगा Unacademy के आइकॉनिक Subscription में। आप 12 मंथ, 24 मंथ, 36 मंथ का कोर्स ले सकते हो इस प्राइजेस के ऊपर। क्या इस प्राइजेस के ऊपर? नहीं, यहाँ पे आपने कोड यूज करना है MPS और आपको मिलेगा 10% का डिस्काउंट, और इन कोर्सेज को आप एनरोल कर सकते हो इन प्राइजेस पर। आप ऑप्शनल की तैयारी भी हमारे साथ कर सकते हो। इसके अलावा देखो Unacademy का समिट होने वाला है 2.0, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्द से जल्द जाओ, रजिस्ट्रेशन कराओ। Unacademy कॉम्बैट जो हमारी प्रतियोगिता होती है ये भी आने वाली है, तो इन सब में जाके आप अपने आप को इनरोल कर सकते हो। तो don't waste your time, go and जाओ जल्दी से अपने आप को रजिस्टर करो। इसके अलावा आप मुझे Unacademy पे फॉलो कर सकते हैं, this is my profile there. ये गंदी सी पिक्चर आपको ढूंढनी है। यहाँ पे मॉडर्न हिस्ट्री की मेरी क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं, ऑलरेडी 23 लेक्चर्स हो चुके हैं, बच्चों के लेक्चर्स अभी एक दो दिन में स्टार्ट होंगे। प्लस आप मुझे टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, this is my Telegram ID Unacademy Manvendra. यहाँ पे आपको इस सेशन की पीडीएफ जो है वो मिल जाएगी। ठीक है, चलिए शुरू करें। तो शुरू करते हैं अंताक्षरी लेकर Unacademy का नाम है ना। चलो तो देखो सबसे पहला जो आज का एडिटोरियल है वो है फ्रीडम एंड सिक्योरिटी। आज के न्यूज़पेपर से जो सबसे पहला एडिटोरियल हमने उठाया है that is freedom and security. ये एडिटोरियल जो है ये ऑफ कोर्स किस चीज के ऊपर आया है समझ गए आप। अभी देखो गवर्नमेंट का काइंड ऑफ एक कह सकते हो कि क्लैश चल रहा है ट्विटर के साथ, और उसी से रिलेटेड ये एडिटोरियल आया हुआ है। राइटर जो है वो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं इस एडिटोरियल को कि भैया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को गवर्नमेंट ने भारत के अंदर कहा है कि अगर आपको फंक्शन करना है तो आपको गवर्नमेंट के टर्म्स एंड कंडीशन पे वर्क करना होगा, आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि हमारे देश की सोवरेनिटी, इंटीग्रिटी को ये सब खतरा ना क्रिएट हो। इसका देखो अभी मामला क्या था, मामला ये था कि देखो जब फार्मर प्रोटेस्ट में ये वॉयलेंस हुआ था दिल्ली के अंदर, उस समय कुछ ऐसे हैशटैग्स को प्रमोट किया जा रहा था जो कि नहीं करा जाना चाहिए था। एक अभी टूल किट करके पूरा आपको मामला दिख रहा है। टूल किट मामला क्या है, ये एक डॉक्यूमेंट था जिसके अंदर काफी सारे हैशटैग पहले से ही लिखे गए हुए थे कि ऐसा आपको करना है उस दिन, आप समझ रहे हो, मतलब प्री प्लान्ड चीजें थी, ये दिखता है यहीं से, आ, मतलब टूल किट वाले से, क्योंकि इसमें हैशटैग्स उसी दिन के लिए चुना गया था जिस दिन ये पूरा वायलेंस हुआ था, और ये पहले से ही लोगों तक पहुंचा दिया गया था। अभी आपको पता है कि, अ, महाराष्ट्र में एक क्लाइमेट एक्टिविटिस्ट को अरेस्ट किया गया है। अपन आते हैं उन सब बातों पे, एक पहले बेसिक आइडिया ले लेते हैं पूरे माजरे का। तो सरकार ने इस पे एक देखो बेस्ट एग्जांपल जो है वो यूएस का ले लो। यूएस में जब कैपिटल हिल के ऊपर, अ, जो ट्रंप जी के सपोर्टर्स थे उन्होंने अटैक किया था, तो ट्विटर ने उस तरीके की चीज़ों को कंडेम किया था। उस समय ट्विटर ने उस तरीके के हैशटैग्स को प्रमोट किया था जो इनको कंडेम करते हैं। बट इंडिया में जब रेड फोर्ट पे इस तरीके की चीज़ें हुई तो वहां पे उसको कंडेम करने वाले ट्वीट जो हैं वो सामने देखने को नहीं मिले, उस तरीके के हैशटैग को ट्विटर ने प्रमोट नहीं किया। तो गवर्नमेंट का पूरा मामला ही यहीं पे आके अटकता है, ठीक है। अभी देखते हैं अपन और क्या क्या चीजें इसमें लिखी हुई है। भाई वीडियो अच्छी लग रही हो तो शेयर करते चलना, लाइक करते चलना, अपने दोस्तों को भी सुबह उठाते चलना, मैं बार बार नहीं बोलूंगा, है ना, इतना आप कर सकते हो। तो फिर इसका देखो अभी रविशंकर प्रसाद साहब जो हैं उन्होंने पार्लियामेंट में बोला कि हम जो है क्रिटिसिज्म को रेस्पेक्ट करते हैं, इवन आप चाहो तो आप जो है प्राइम मिनिस्टर साहब को भी क्रिटिसाइज करो, हमें उससे भी कोई दिक्कत नहीं है, पर मुद्दा ये है ना कि आप सही चीजों को क्रिटिसाइज करो, गलत चीज में इन चीजों का यूज ना करो, और कोई प्रोपोगंडा को प्रोपोगेट करने के लिए, हेट को प्रोपोगेट करने के हिसाब से इन चीजों को आप ना करिए, आपका इंटेंशन जो है वो सही होना चाहिए, ठीक है। अभी देखो रेड फोर्ट वाली बात का एग्जांपल जो मैंने दिया वो यही लिखा हुआ राइटर ने कि रेड फोर्ट पे ऐसा जब हुआ तब ट्विटर ने चीज़ों को नहीं संभाला, लेकिन जब यूएस में ये घटना घटी थी उस समय ट्विटर में उसी तरीके के हैशटैग ट्रेंड किए गए थे जो उस घटना को आप कह सकते हो कि निंदा कर रहे हो, ठीक है। इसके बाद देखो राइटर यहाँ पे अब आते हैं अपने पॉइंट्स पे कि भैया ये यहाँ तक तो बात ठीक है, ये बात जो रविशंकर प्रसाद जी ने कही है ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन राइटर का ये कहना है कि यहाँ तक गवर्नमेंट नहीं रुकना चाह रही है। गवर्नमेंट यहाँ पे कुछ जर्नलिस्ट, एक्टिविटिस्ट, पॉलिटिशियंस को भी ब्लॉक कराना चाहती है ट्विटर के ऊपर से। वो ये चाहती है कि इन लोगों के भी ट्वीट्स जो हैं वो ना पब्लिश हो पाएं। तो राइटर बोलते हैं कि अब यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है, ऐसा नहीं करना चाहिए, इस तरीके की चीज़ें डेमोक्रेटिक कंट्री के अंदर डिमांड नहीं करनी चाहिए। ट्विटर की अगर हम बात करें तो ट्विटर ने देखो अभी तक सरकार की कुछ बातें मानी है, कुछ बातें नहीं भी मानी है। जैसे कि उन्होंने इन जर्नलिस्ट, एक्टिविटिस्ट, पॉलिटिशियंस को ब्लॉक करने से मना कर दिया है अभी तक, और दोनों ही सरकार और ट्विटर के बीच में काइंड ऑफ क्लैश चल रहा है। इसी का एक एग्जाम्पल आया है, कू ऐप आई है अभी। कू ऐप क्या है? ये भी ट्विटर की तरह एक प्लेटफॉर्म है, ये इंडिया का प्लेटफॉर्म है। तो काफ़ी सारे जो आ, सरकार के अलग अलग बड़े बड़े हमारे मिनिस्टर्स हैं या फिर पॉलिटिशियंस हैं, दे आर ज्वाइनिंग कू। कुछ टीवी एक्ट्रेस कंगना रनावत, अनुपम खेर, वो लोग भी कू ज्वाइन कर रहे हैं। तो वो भी कहीं ना कहीं ट्विटर के ट्विटर को एक मैसेज है। ये सब किस चीज़ के तहत किया जा रहा है? सरकार ये जो डिमांड करती है ट्विटर से या अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से, ये किस चीज़ के तहत करती है? तो there is a section 69 A of Information and Technology Act 2000 का, और इस पर्टिकुलर एक्ट को जो है वो Shreya Singhal versus Union of India case से भी सही बताया गया है। देखो section 69 of information technology act जो है वो काइंड ऑफ क्या कहता है कि भैया कोई भी डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर कंटेंट जो है वो ब्लॉक किया जा सकता है अगर वो देश की इंटीग्रिटी सोवरेनिटी के लिए बेकार है और उसको हार्म पहुंचाता है। और इसको सुप्रीम कोर्ट ने भी मान्य ठहराया है in Shreya Singhal case. Supreme court ने कहा है कि सरकार को अगर लगता है कि इस तरीके की जरूरत है तो वो यहाँ पे इस सेक्शन का यूज करते हुए ऐसे कंटेंट्स को ब्लॉक करवा सकती है या कर सकती है। ठीक है, तो यही सारी चीजें हमने जो है यहाँ पे देखी हैं। इसके बाद देखो लास्ट में राइटर जो बोलते हैं कि भैया ये जो सेक्शन है ये बहुत ज़्यादा बड़ा है और इसको डिफाइन ढंग से करने की ज़रूरत है और डेमोक्रेटिक कंट्री है, कुछ आज़ादी देने की ज़रूरत है। तो काइंड ऑफ जो राइटर है वो क्रिटिसाइज कर रहे हैं गवर्नमेंट के मूव को। ठीक है, बढ़े आगे अगले आर्टिकल की तरफ। तो इसके बाद देखो हमारा अगला आर्टिकल जो है वो यहाँ पे बात करता है ओमनियस प्रेसिडेंट। ये आर्टिकल क्या है? देखो डोनाल्ड ट्रंप का सेनेट में रिमूवल का प्रोसेस था और वो फाइनली कंडक्ट हो चुका है, जिसमें 10 वोट से वो रिमूव होने से बच गए। अब ये सब क्या है, क्या पूरी कहानी है, इसको समझते हैं। देखो ये जो प्रोटेस्ट हुआ था यूएस के अंदर, उसके ऊपर जो वायलेंस क्रिएट हुआ था यूएस में, लोगों का ये मानना था कि डोनाल्ड ट्रंप उसके पीछे जिम्मेदार हैं क्योंकि वो अपने रिजल्ट को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं हो रहे थे। मैंने आपको यूएस की कहानी वैसे 50 बार बता रखी है, लेकिन आज 51 बार भी सुन लो। वहां पे एक हाउस होता है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, दूसरा होता है सेनेट। ठीक है, वहां का लोअर हाउस है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, वहां का अपर हाउस है सेनेट। ठीक है, यूएस में प्रेसिडेंट की इंपीचमेंट की प्रोसेस क्या होती है? यूएस में प्रेसिडेंट की इंपीचमेंट की प्रोसेस ये होती है कि पहले अगर किसी बंदे को इंपीच करना है तो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स को स्टार्ट करना होगा, प्रोसेस इनिशिएट करनी होगी और फिर उस प्रेसिडेंट को इंपीच करना होगा। बट अगर कोई बंदा, मान लो मिस्टर एक्स साहब जो हैं वो यहाँ पे इंपीच हो गए, तो क्या इसका मतलब वो प्रेसिडेंट नहीं रहेंगे? ऐसा नहीं है, वो इंपीच हुए हैं लेकिन अभी रिमूव अपनी पोजीशन से नहीं हुए हैं। तो रिमूव कैसे होंगे? हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से बंदा इंपीच होने के बाद मामला जाएगा सेनेट में। कहां पे? सेनेट में। अब अगर सेनेट में उसको रिमूव कर दिया जाता है तब ही वो बंदा जो है वो अपने प्रेसिडेंट की पोजीशन से रिमूव ठहराया माना जाएगा। सेनेट जो है वो एज ए कोर्ट की तरह काम करती है प्रेसिडेंट के रिमूवल के काम समय। वहां पे अगर सेनेट का जो बात होती है, सेनेट अगर प्रेसिडेंट को रिमूव करने का जो मुद्दा होता है, इसको सुनते समय सेनेट को प्रिसाइड करते हैं यूएस की सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, और फिर वो दोनों ही साइड से एविडेंस लेते हैं। बट बट बाद में इन दी एंड होती वोटिंग ही है, जैसे सिंपल और पार्लियामेंट में होती है, बट जो वर्क है थोड़ा सा कोर्ट की तरह हो जाता है। तो सोल पावर ऑफ इंपीचमेंट जो है यूएस की वो है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के पास। Sole power to remove president जो है वो किसके पास है? सेनेट के पास। ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ, डोनाल्ड ट्रंप पिछली बार भी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से इंपीच हो गए थे, सेनेट में आके एक्विट हो गए थे। इस बार भी डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में इंपीच हुए, लेकिन सेनेट में आके बच गए। अब क्या है, देखो वहां पे कोई भी प्रेसिडेंट दो बार कंटेस्ट कर सकता है, तो प्रोबेबिलिटी ये भी है कि अगले इलेक्शन में डोनाल्ड ट्रंप फिर से खड़े हों और ना हो तो कोई और खड़ा होगा, देखते हैं क्या होता है। पर एक ये चीज जो है वो सामने है। एक चीज आपको और समझनी होगी कि यूएस के अंदर अगर कोई बंदा इंपीच हो जाता है तो वो सेकंड टाइम कंटेस्ट नहीं कर सकता है, मतलब इंपीच नहीं, रिमूव हो जाता है। तो अगर यहाँ पे ये जो चार्जेस हैं डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर ये सही साबित हो जाते तो डोनाल्ड ट्रंप फिर से कंटेस्ट भी नहीं कर पाते, ठीक है। He cannot contest election अगर वो यहाँ पे रिमूव हो जाते अपनी पोजीशन से, मतलब अगर उन पे ये आरोप जो हैं वो सिद्ध हो जाते। अब आप कहोगे कि सर रिमूव रिमूव क्यों कह रहे हो, वो तो ऑलरेडी प्रेसिडेंट नहीं रहे। रिमूव एक टर्म है, मतलब अगर वो आरोप इनके ऊपर सिद्ध हो जाते कि इन्होंने ये चीज करी है तो फिर वो फिर से कंटेस्ट नहीं कर सकते थे, ठीक है। इसके बाद देखो अगला आर्टिकल है tool kit case role of PGF under scanner. PGF एक संस्थान है, पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन, माना जाता है कि ये प्रो खालिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन है और यहाँ पे इसके ऊपर भी जांच हो रही है कि इसका भी कुछ ना कुछ रोल है इस टूल किट केस के अंदर। आज का आपका डे ड्रीम का क्वेश्चन है कि ये जो टूल किट वाला मामला है इसके ऊपर आपका क्या विचार है कि एक हैशटैग्स को ट्रेंड कराना का जो ये प्रोसेस है क्या ये गलत है और ये क्या एक्चुअली नेशनल इंटीग्रिटी को खतरा पहुंचा सकता है? मतलब पहले से ही प्री प्लान कर लेना है कि भैया हैशटैग्स ट्रेंड होने हैं और ये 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 हैशटैग्स रहेंगे, तो इस पर जरूर बताइएगा, है ना। इसके अलावा इसमें और कुछ लिखा नहीं हुआ है। फिर है Kiran Bedi removed as a Pondicherry lieutenant governor. Kiran Bedi ji को पौंडीचेरी के लेफ्टिनेंट गवर्नर से हटा दिया गया है और अभी फिलहाल जो चार्जेस हैं वो दिए गए हैं तेलंगाना के गवर्नर तमिलसाई सुंदरराजन को। लेट्स सी फ्यूचर में कौन नया गवर्नर बनाया जाता है, वहां पे कौन नया लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया जाता है। और किरण बेदी जी की बात करें तो आपको पता है कि वहां की सरकार और किरण बेदी जी के बीच में बराबर टसल चलती रहती थी, वहां हाईकोर्ट में ही मामला गया था। तो अभी फाइनली यहाँ पे देखने को ये मिला है कि किरण बेदी जी को जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर की पोजीशन से हटा दिया गया है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, India China pull back troops from Pangong. तो ये हम डेली देख रहे हैं कि डी एस्केलेशन प्रोसेस जो है वो शुरू हो चुकी है, डी इंगेजमेंट प्रोसेस जो है वो शुरू हो चुकी है और दोनों ही कंट्री के लिए बहुत अच्छा विषय है, अच्छी बात है कि दोनों ही कंट्री इस मुद्दे पे अपने शांतिपूर्ण तरीके से चीज़ों को निपटा रही हैं एंड डिसएंगेजमेंट जो है वो शुरू हो चुका है। ज़्यादा इसमें डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, वही चीज़ें घुमा फिरा के लिखी हुई है। फिर क्या है, अगला आर्टिकल है motorist with invalid FASTag cause congestion in Gurugram. ये अपन को ये news नहीं देखनी, अपन को एक नया अपडेट देखना है। देखो Fastag क्या होता है, पहले तो थोड़ा Fastag के बारे में समझो।
Fastag जो है ना, देखो आप गाड़ियों के ऊपर देखते हो कि आजकल लगाने की बात होती है, और इससे क्या होता है कि पहले जो टोल आप रुक के कैश में देते थे, अब आपका Fastag में से कट जाएगा। कुछ इसके फायदे हैं, दो फायदे सबसे बड़े जो हैं, पहला ये कि Fastag के थ्रू डायरेक्टली पेमेंट गवर्नमेंट के खाते में तुरंत चली जाएगी। दूसरा ये कि करप्शन थोड़ा सा रुकेगा। आप कहोगे कि सर टोल में कैसा करप्शन? देखो होता क्या था ना, ये मैंने भी बहुत बार देखा है, आपने भी देखा होगा कि टोल में जो बंदे बैठे होते हैं वो लोग कैमरे के सामने, जैसे जो लोग डेली ट्रैवल करते हैं उनका और उनके बीच में नेक्सस बन जाता है। तो वो लोग क्या करते थे कि अस्सी रुपए का टोल होता था तो वो लोग उससे चालीस रुपए ही लेते थे। और जो टिकट देखो कैमरे के सामने वो बस एक वो देना होता था पर्ची, तो पर्ची पुरानी रखी रहते थे, वो सामने वो पर्ची दे देते थे, तो मतलब काफी झोल मोल इसमें भी होता था। तो Fastag से एक तो ये हुआ फायदा, करप्शन रुका, डायरेक्ट सरकार के पास पैसा पहुंच रहा है, और थोड़ा सा स्पीड भी तेज हुआ है टोल से निकलने का गाड़ियों का, क्योंकि पहले बंदा रुकेगा, फिर वो कैश निकालेगा, खुले निकालेगा, देगा, खुले लेगा, फिर आगे बढ़ेगा। अब क्या है, स्कैन करके आगे बढ़ जाएगा। कुछ एक दो समस्या भी है। समस्या ये है कि भाई गांव का किसान जो है वो आज क्या Fastag जानता है कैसे चलाया जाता है? क्या वो जानता है पेटीएम से कैसे पैसा डाला जाता है Fastag में, या कैसे फोन पे से पैसा डाला जाता है Fastag में? तो जवाब है नहीं। तो फिर उनके लिए भी आपको सोचना होगा। और प्रॉब्लम क्या है कि उनके लिए अब ऑप्शन क्या बचा है कि मान लो भैया बीस रुपए का नॉर्मल टोल है तो उनको बीस इंटू दो चालीस रुपए देने पड़ेंगे कैश में। मतलब जो कैश में देना चाहेगा उसको जो टोल पड़ना है उसका डबल अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो ये चीजें अभी यहाँ पे लागू करी गई हैं। Fastag के बारे में एक चीज जानो, भारत की कौन सी पेमेंट एजेंसी जो है Fastag को रेगुलेट कर रही है? तो National Payment Corporation of India, NPCI. NPCI और एक दो चीजों को, मतलब बहुत सारी चीजों को रेगुलेट करती है, बट आप थोड़ा सोच के देखो कि एनपीसीआई का नाम आपने और कहां सुना है, ठीक है। और ये किसके अंडर में वर्क करता है? एनईटीसी। एनईटीसी क्या है? नेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स टोल कलेक्शन। ये बनाया गया है एनपीसीआई के द्वारा ही, National Payment Corporation of India. ये क्वेश्चंस प्रीलिम्स में आ जाते हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और ये गुरुग्राम में तो भीड़ भीड़ लगी है, अपने को उससे कुछ लेना देना नहीं था, अपने को Fastag से लेना देना था, जो मैंने आपको डिटेल में बताया है, अच्छे से समझाया है, ठीक है। This is it. चलिए बढ़े आगे, ठीक है। इसके बाद क्या है, leopard population tracking gets new approach. किसी ने पूछा टूल किट केस क्या है? देखो टूल किट एक डॉक्यूमेंट पब्लिक किया गया था, उसमें कुछ हैशटैग्स जो हैं वो जबरदस्ती ट्रेंड कराने के लिए बना दिए गए थे कि भैया फला फला हैशटैग्स जो है आपको उस दिन ऐसे ऐसे समय पर डालने हैं। उससे क्या हुआ, ट्विटर पे वो एक लहर दौड़ गई कि भैया जिस दिन ये मामला हो रहा था आप देख रहे थे क्या क्या चीजें ट्रेंडिंग में थी, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के अगेंस्ट में काफी अभद्र टाइप के जो वो थे टैक्स वो ट्रेंडिंग हो रहे थे, भारत की सरकार के अगेंस्ट में अभद्र टाइप के जो वो टैक्स थे वो ट्रेंड हो रहे थे। तो दिस इज ये टूल किट केस की जो कॉन्स्पिरेसी है वो यही है कि पहले से ही लोगों को बताया गया था कि भैया ये ये हैशटैग जो है आपको करने हैं। अब क्या है, leopard population tracking gets new approach, ये आप लोग पढ़िएगा, मैं आपको थोड़ा सा लेपर्ड्स के बारे में बता देता हूँ। साइंटिफिक नेम जो है लेपर्ड्स का वो है Panthera pardus. Schedule first of Indian wild life protection act 1972 में है। मैंने आपको ये बात बार बार बताई है, फिर बता रहा हूँ, जब भी हम किसी भी जानवर के बारे में पढ़ेंगे हम उनका IUCN status, schedule first status, Bharat में क्या स्थिति है, ये सारी चीज जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो साइंटिफिक नेम था पैंथेरा पार्डस, लिस्टेड है schedule first of the Indian wild life protection act 1972, appendix first of CITES में भी इंक्लूडेड है, vulnerable on the IUCN red list है। नाइन सब स्पीसीज होते हैं लियोपर्ड्स के और उसमें से एक दो सब स्पीसीज के नाम आप इसमें पढ़ेंगे, ठीक है, पढ़ लीजिएगा, रीड कर लीजिएगा, इसमें ऐसा कुछ है नहीं जो हमारे एग्जाम के लिए काम का है, तो बस थोड़ा सा नॉलेज के लिए देख लेना, ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं गाइस अगले आर्टिकल के ऊपर, and this is Bhima Koregaon case, experts explain how evidence was planted in Wilson's computer. भाई अपने को ये नहीं पढ़ना है, ठीक है, फर्जी बातें हैं, अपने को अपने काम का नहीं है, पढ़ लेना, रीड करना हो। We must know what is Bhima Koregaon case, ठीक है, भीमा कोरेगांव मामला क्या है, ये भीमा कोरेगांव ये पूरा इंसिडेंट क्या था। देखो पहले तो ये पूरा का पूरा भीमा कोरेगांव का जो ये अभी news में आता रहता है ना, वो 2018 वाले भीमा कोरेगांव सेलिब्रेशन के ऊपर आता है। उस समय वहां पे वॉयलेंस हो गया था जिसके वजह से आ, काफी ज्यादा लोगों को चोट वोट लग गई थी और उसी के चलते हुए काफी सारे लोगों को अभी जेल में रख रखा है, काफी सारे लोगों से समय समय में पूछताछ होती है। तो वही भीमा कोरेगांव वाला जो मामला है वही आगे बढ़ता रहता है। But what is this Bhima Koregaon thing, इसको बहुत ज्यादा हिस्ट्री में पीछे जाके देखते हैं। बात है जनवरी फर्स्ट 1818 की। कब की बात है? जनवरी फर्स्ट 1818 की। और हुआ क्या था, देखो उस समय महाराष्ट्र में कम्युनिटीज होती थी, इसका नाम था महार्स, ठीक है, और महाराष्ट्र के जो मराठीज मोस्टली होते थे वो पंडित्स होते थे। तो उस समय क्या था, जो मराठीज थे, जो पंडित्स थे, जो पेशवा की जो आर्मी थी, वो लोग इस लोअर कम्युनिटी को जो मानी जाती थी उस समय महार्स, उनको एज ए सोल्जर की तरह पार्टिसिपेट नहीं करने देते थे। ब्रिटिशर्स इन सब चीज से ऊपर उठ चुके थे, तो ब्रिटिशर्स ने अपनी सेना में महार्स कम्युनिटी को काफी ज्यादा जगह दे रखी थी। काफी ज्यादा सप्रेशन भी होता था महार्स कम्युनिटी का बाय जो अपर कम्युनिटीज होती थी उस समय। तो ब्रिटिशर्स की सेना से जब युद्ध हुआ महाराष्ट्र के पेशवास का, मराठीज का, तो देखने में ये आया कि जो पेशवा आर्मी है वो हार गई, किससे? ब्रिटिशर्स से। जो ब्रिटिशर्स की सेना थी उसमें उस समय 70 से 80 परसेंट लोग जो है वो महार्स कम्युनिटी के थे। तो इसको ना दो तरीके से देखा जाता है। कुछ लोग तो इसको इस तरीके से देखते हैं कि भैया ये तो भाई ब्रिटिशर्स की जीत थी इंडियंस के अगेंस्ट में। कुछ लोग इसको ऐसे देखते हैं कि भैया ये लोअर कम्युनिटी की जीत थी अपर कम्युनिटी के अगेंस्ट में। ये विन जो है ये है लोअर कम्युनिटी की अपर कम्युनिटी के सप्रेशन के अगेंस्ट में। उसी के बाद क्या होने लगा, हर बार जनवरी फर्स्ट को वहां पे जो विक्ट्री पिलर बनाया गया है जिसमें नाम लिखे गए हैं जो जो उस समय शहीद हुए थे मार्स कम्युनिटी के लोग, जिसको रण स्तंभ भी बोलते हैं, वहां पे उनको मार्क करने के लिए हर साल एनिवर्सरी सेलिब्रेट करी जाती है। इस साल 203वीं एनिवर्सरी बनाई गई थी। जब 2018 में 200 एनिवर्सरी थी उस समय जो है काफी बवाल हुआ था और उसी समय से अब तक जो है चीजों को आगे लेके आया जा रहा है। ठीक है, क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, बढ़े आगे चलो। Rocket strike at US base in Iraq kills contractor injures five. तो देखो यूएस का मिलिट्री बेस है कर्दिश नॉर्दर्न इराक के अंदर, वहां पे एक अटैक किया गया है और उसके बाद काफी सारे लोगों की मृत्यु हो गई है, पांच छह लोगों की। इसकी जिम्मेदारी जो है एक ऑर्गेनाइजेशन ने ली थी, उसका नाम मेरे को अभी दिख नहीं रहा है, ठीक है, देख लेना, कोई ऐसी है मतलब बिल्कुल नई सी है और कोई सबूत नहीं दिए हैं कि उन्होंने किया है, बट ऐसा है कि उन्होंने किया है। आपको अभी हम कुछ दिन पहले में बता रहा था किस तरीके से इराक में जो है सपोर्ट मिलता है ईरान का, और ये कहीं ना कहीं वही सब मामला है, है ना, कि ईरान के किसी सपोर्ट या ईरान के द्वारा कोई फंडेड मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन ने ही ये हरकत करी होगी। बाकी डिटेल में अभी चीज़ें सामने आएंगी कुछ समय बाद, तब देखेंगे कि आखिर में चीज़ें हुई क्या हैं। ठीक है, इसके बाद है police file second charge against Suu Kyi. भाई देखो म्यांमार में जो है इंटरनेट इंटरनेट बंद कर दिया गया है, पुलिस जो है वहाँ पे जो जनता कूप चल रहा है, जनता कूप मतलब जो वहाँ की मिलिट्री ने शासन अपने अंडर में ले रखा है, तो उन्होंने कहा है कि हम नेक्स्ट ईयर तक इलेक्शन करा देंगे और जो भी वहाँ के लीडर्स हैं सबको इन्होंने अरेस्ट करा रखा है, हाउस अरेस्ट पे रख रखा है और ऐसी ऐसी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। ठीक है, ऑल्दो विश्व की बहुत सारी कंट्रीज ने इनका आलोचना करी है, यूएस ने भी डायरेक्टली धमकी दे दी है, बाकी देखते हैं कि क्या आगे होता है। इवन इनके देश में भी काफ़ी ज़्यादा मैसिव लेवल पे प्रोटेस्ट जो हैं वो हो रही हैं। तो चलिए फिर आज के सेशन को एक बार रिवाइज करते हैं। पुलिस फाइल है सेकंड चार्ज अगेंस्ट सुई कुई, हमने लास्ट में ये देखा। फिर हमने देखा कि रॉकेट स्ट्राइक जो हुआ है यूएस के बेस पे, है ना। फिर हमने देखा भीमा कोरेगांव इंसिडेंट, हमने देखा किस तरीके से Peshwa army and British army के बीच में युद्ध हुआ था, जिसमें ब्रिटिश आर्मी जीत गई थी। ब्रिटिश आर्मी के अंदर उस समय महार्स कम्युनिटी के लोग काफ़ी ज़्यादा थे। इसको ऐसे देखा जाने लगा कि लोअर कम्युनिटी की अपर कम्युनिटी के सप्रेशन के अगेंस्ट में जीत है, और फिर तो आपको पता ही है। ठीक है, फिर क्या हुआ, लेपर्ड्स के बारे में हमने देखा, अपेंडिक्स फर्स्ट ऑफ साइट्स में आते हैं, वन लेबर है, आईयूसीएन रेड लिस्ट में 9 सब स्पीसीज है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल फर्स्ट में आते हैं। पैंथेरा पर्डस जो है इनका, अ, साइंटिफिक नेम है। हमने Fastag की पूरी कहानी देखी कि अभी सरकार ने क्या फैसला लिया है। सरकार ने फैसला लिया है कि भैया Fastag मैंडेटरी है, सबको लगाना है, जो नहीं लगाएगा उसको डबल पेमेंट करनी पड़ेगी। बट कुछ लोगों को आज भी डिजिटल पेमेंट चलाना नहीं आता है, उस चीज़ को अवॉइड करते थे, तो या तो उनको भी सिखाया जाए, ट्रेनिंग दी जाए, कुछ भी देखते हैं इसका क्या सॉल्यूशन निकलता है, क्योंकि इसका जो सॉल्यूशन है वो तो अभी अच्छा नहीं है कि भैया आपको कैश में डबल पे करना पड़ेगा। पर Fastag के कुछ फ़ायदे भी हैं, हमने देखा कुछ नुकसान जो छोटा सा है अगर उसको ओवरकम कर दिया जाए, जो लोग जो नहीं जानते उनको सिखा दिया जाए तो कोई नुकसान बचेगा नहीं। इसके बाद India China pull backs troops from Pangong. देखो Fastag का एक फ़ायदा और है कि आपकी गाड़ी की लोकेशन भी जो ट्रांसपोर्टेशन डिपार्टमेंट है उसके पास रहेगी, क्योंकि जिस भी Fastag से आप निकलोगे, जिस भी टोल से आप निकलोगे, वहाँ पे आपका Fastag जब स्कैन होगा तो आपकी गाड़ी कहाँ है वो पता चलेगी। तो जब ऐसा सोचो जब पूरे इंडिया की व्हीकल्स मैंडेटरी हो जाएंगी Fastag में, तब कोई चोरी करके गाड़ी ले जाएगा तो अगर टोल से लेके जाएगा तो उसको फिर कैश दे के नहीं जा पाएगा, वो, वो उसको Fastag स्कैन ही कराना पड़ेगा और उसके बाद गाड़ी का number and everything will be scanned. तो ये एक अच्छी चीज़ है फ्यूचर में क्राइम को भी कम करने के लिए। बाकी देखते हैं आगे इस पर क्या होता है, ठीक है। फिर है यहाँ पे ये इंफॉर्मेशन ध्यान रखना कि एनपीसीआई के द्वारा रेगुलेट किया जा रहा है। India China pulls back troops from Pangong, ध्यान रखना। Kiran Bedi ji removed as a Pondicherry lieutenant governor, नया अभी कोई परमानेंट नहीं बना है, कार्यभार संभालने के लिए दिया गया है। टूल किट केस के बारे में मैंने बता दिया है, फर्जी हैशटैग प्रमोट करने की बात करी जा रही थी। फिर हमने देखा डोनाल्ड ट्रंप की इंपीचमेंट की कहानी बच गई ये। एंड then हमने देखा फ्रीडम एंड सिक्योरिटी, ट्विटर वाला मामला, श्रेया सिंघल केस और आईटी एक्ट 2000 के बारे में, ठीक है। तो this is it guys, this is हमारा आज का सेशन। आपने अगर मुझे अभी तक Unacademy पे फॉलो नहीं किया है, this is my profile there. अगर आपको सेशन की पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में देखो, सॉरी ये टेलीग्राम के चैनल की लिंक है मेरी, जहां से आप जुड़ सकते हैं। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज, if you are planning to take Unacademy का subscription, then don't forget to use this code MPS। इसको यूज करेंगे you will get 10% discount as well as मेरी गाइडेंस भी, ठीक है। जो मेंटर्स अब अलॉट होंगे वो तो होंगे ही होंगे, मेरी गाइडेंस भी आपको मिलती रहेगी। तो this is it guys, this is हमारा आज का सेशन। कोई डाउट हो, कोई समस्या हो तो डू आस्क मी, फिर हम आगे बढ़ते हैं, सेशन को खत्म करते हैं, ठीक है। Sir it's my humble request, please vocabulary. ठीक है शाश्वत, अब पक्का कल से करूंगा। स्वाति लिख रही हैं sir your teaching style is awesome, चाहे एडिटोरियल हो चाहे modern history class. Thank you so much Swati यार। Yes Shashwat, I I definitely याद रखूंगा आज से, vocabulary words I will use.
स्वाति कोई दिक्कत नहीं, आप एसएससी की प्रिपरेशन में भी एडिटोरियल पढ़ेंगे तो आपके फायदा ही है, आप you will understand the current affairs very well. नहीं आकाश पाल, राज क्या हाल है भाई? या देखो जीएस पेपर मैं रिलेट करने को दो मिनट में कर दूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लोग सिलेबस लेके खुद से बैठो और एक बार रिलेट करने की कोशिश करो, क्योंकि अगर आप लोग अपने सिलेबस को याद नहीं कर पाओगे ना तो फिर मैं आपकी कब तक मदद करता रहूंगा, आप समझ रहे हो? यूपीएससी की प्रिपरेशन की सबसे पहली जो बड़ा मुकाम हासिल करना होता है ना, वो होता है अपने सिलेबस को अपने दिमाग में सेट करना। सिलेबस को हमेशा अपने साथ लेके बैठो। मैं बता रहा हूँ एक महीने की प्रैक्टिस है, तीस दिन, तीस दिन अगर आप सिलेबस से मैच करके ढूंढ लोगे ना जीएस पेपर कौन सा है, जीएस पेपर कौन सा है, फ्रॉम थर्टी फर्स्ट डे, मतलब फ्रॉम द इकतीसवां दिन आपको खुद से पता पड़ जाएगा कि भाई ये वाला टॉपिक इस जीएस पेपर में, ये वाला टॉपिक इस जीएस पेपर में। आज नहीं तो कल तुम्हें करना होगा, तो स्टार्ट इट फ्रॉम टुडे। मैं इसीलिए इसको जीएस पेपर से कनेक्ट नहीं करता हूँ ना, मेरे को तो एक मिनट लगना है, मतलब एक सेकंड लगना है, बता दूंगा ये जीएस पेपर ये, जीएस पेपर ये, but I want you all to आप लोग इसको खुद से करें। एडिटोरियल्स को करो मोस्टली, news पे मत जाओ इतना, वो प्रीलिम्स के हिसाब से देखना उसे, एडिटोरियल्स को कनेक्ट किया करो, ठीक है। Very good Raj, proud of you. और हमारे यहाँ पे देखो ऐसे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो खुद से, अ, न्यूज़पेपर डिलीवरी करने जा रहे हैं, हॉकर्स आई थिंक बोलते हैं इन लोगों को, एंड देन फिर पढ़ाई भी कर रहे हैं, मेहनत भी कर रहे हैं, तो दिस इज़ वेरी गुड। और आप ही लोगों जैसे लोगों से मतलब लोगों की इंस्पिरेशन लेनी चाहिए, पढ़ाई करनी चाहिए, मेहनत करो अच्छे से, and all the best for your future endeavours यार। No Anmol, workout gym does not affect your preparation, in fact it can boost your preparation. देखो हर इंसान का अपना पर्सपेक्टिव होता है, आपने ऐसे भी टॉपर्स के वीडियोस सुने होंगे जिन्होंने अपनी लाइफस्टाइल को जीना नहीं छोड़ा, साथ में तैयारी करके निकाला है, कुछ लोगों ने अपने आप को आइसोलेट करके निकाला है। तो हर इंसान का अपना अलग तरीका होता है। अगर आपको लगता है कि you are happy in doing gym, workout या जो भी आपको अच्छा लगता हो, मूवी देखना, घूमना फिरना, जिम्मेदारी उठाना एक दो घंटे के लिए, डू इट यार, बट लिमिटेड टाइम के लिए, ठीक है। ये नहीं कि चार घंटे जिम में दे रहे हैं, पाँच घंटे जिम्मेदारी उठा रहे हैं, पाँच घंटे घूम रहे हैं, पाँच घंटे खेल रहे हैं, पाँच घंटे मजाक कर रहे हैं। नहीं भाई, हर चीज़ का लिमिट होता है, हर चीज़ का सही समय होता है। एक घंटा डेढ़ घंटा ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ज़्यादा वर्कआउट भी कर लोगे तो थक जाओगे, अपनी एनर्जी को आप डिवोट नहीं कर पाओगे पढ़ाई के लिए। तो नॉर्मल चलो, करते रहो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं।
Very good Raj, all the best यार, करते रहो ऐसे ही। Thank you so much Garima. Basit Wahid, आप चाहें तो न्यूज़पेपर के जगह पे जो मैंने पीडीएफ देता हूँ, इसमें देखो मैं आर्टिकल्स डाल देता हूँ, तो ये ऑलरेडी मैंने चूज्ड आर्टिकल्स डाले हैं जो आपके आज के न्यूज़पेपर से काम के होंगे। तो जब आप पीडीएफ को जूम करेंगे तो इसमें बहुत ही क्लियरली आपको सब कुछ विजिबल होगा। तो इन आर्टिकल्स को यहीं से रीड कर लीजिए, ठीक है, ये इसीलिए इसमें डाल देता हूँ मैं। इन आर्टिकल्स को आप यहीं से रीड कर लीजिए। अगर आप न्यूज़पेपर नहीं भी रीड कर पा रहे हैं, वैसे अगर न्यूज़पेपर है तो एक बार पलटने में कोई दिक्कत नहीं। कभी-कभी क्या होता है एक दो आर्टिकल्स छूट जाते हैं मेरे दिमाग में, मुझे नज़र नहीं आते हैं क्योंकि अकेले बैठ के बनाता हूँ। कभी-कभी होता है ना कोई कोने पे आर्टिकल नहीं दिखा, तो एक बार पलट लो। वैसे नहीं दिखता है तो उसको हम आगे कवर कर लेते हैं, पता पड़ ही जाता है। बट आप इस पर भी रिलाई कर सकते हो कि आप जो है यहाँ पे जो आर्टिकल्स है ना उनको रीड कर लो, बहुत है, पर रीड किया करो सेल्फ से भी। Thank you so much Raj. Rukhsar, modern history इसी वीक से स्टार्ट कर देंगे, है ना। Thank you so much Shashwat. चलो भाई देन, बिल्कुल राज भाई। आनंद लिख रहे हैं सर आप टॉपिक को लेके इतने फ्लुएंट रहते हो, कोई डाउट नहीं होता है, तो thank you so much Anand यार। अ, अनमोल ने पूछा है कि सर करंट अफेयर की वेबसाइट्स को डेली पढ़ना सही है कि नहीं है। मेरा देखो इस पे अपना टेक है, आपका अपना हो सकता है, दोनों ऑप्शन है, दोनों में से जो आप करना चाहो करना। पहला ये होता है कि आप जो है डेली करंट अफेयर्स की वेबसाइट से एंड न्यूज़पेपर से करंट अफेयर्स अपने बनाते हुए चलो, और लास्ट में फिर ईयरली कोई मैगजीन उठा के जो भी आती हो उससे रिवाइज कर लो, ठीक है, दिस इज ऑल्सो गुड, ये भी आप कर सकते हो। दूसरा तरीका ये होता है कि आप जो है न्यूज़पेपर को डेली डेली करंट अफेयर्स की तरह यूज करो, पढ़ो, और मंथली मैगजीन किसी भी, अ, अच्छे करंट अफेयर इंस्टीट्यूट्स की, कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की, इवन Unacademy की, आर्टिकुलेट, कोई सी भी आप उठा के वहाँ से पढ़ाई कर लीजिए। बात समझ में आया? दो तरीके हैं, डेली डेली घड़ा भरो या फिर डेली डेली थोड़ा थोड़ा घड़ा भरो और बचा हुआ पोर्शन लास्ट में मंथ के एंड में भर लो। तो दोनों ही चीजें सही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ न्यूज़पेपर से घड़ा नहीं भरेगा, ये चीज ध्यान रखना। You need a support system and which can, uh, मतलब वो क्या होगी, वो आपकी कोई भी करंट अफेयर मैगजीन रहेगी मंथली, क्योंकि न्यूज़पेपर जो है वो एक लिमिटेड पोर्शन को कवर करते हुए बढ़ता है। बहुत सारी चीजें जो हैं वो न्यूज़पेपर्स में रह जाती हैं, मतलब बहुत सारी, मतलब 50%, 40%, 30%, तो वो चीज आपको उन मैगजीन से कवर हो जाएँगी, ठीक है। तो ये चीज आपको लेके चलनी है जो आपको दिमाग में रखना है। भाई मॉडर्न हिस्ट्री की टाइमिंग वाइमिंग चेंज नहीं हुई है अभी, क्लास ही नहीं हो रही है उसकी, होगी अभी जल्दी, है ना।
यस अनमोल, आकाश पाल ने एक बात बोली है, इसी के साथ सेशन को एंड करेंगे। Sir please give your views on how to be fearless from people. एक कोट है, सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, please sir suggest on how to deal with this thought. ये आकाश पाल ने जो बात बोली है ये हम सभी के साथ कॉमन है और ये सबके साथ होता है। और इसका देखो एक ही सॉल्यूशन है, बेशरम हो जाओ। क्या हो जाओ? बेशरम हो जाओ। बेशरम ऐसे हो जाओ कि लोग तो बोलेंगे भाई, लोग तो बोलेंगे, आप क्या लोगों को कंट्रोल कर सकते हो? आप नहीं कर सकते हो। आप अपने आप को कंट्रोल कर सकते हो। आप अपने आप को कंट्रोल ऐसे कर सकते हो कि मुझे अब इनकी बातों का फर्क पड़ना बंद हो जाएगा। दो तरीके होते हैं इस चीजों को करने के। पहला, आप घर से देखो बाहर निकलने का मतलब सिर्फ सिर्फ जाके कोचिंग करना नहीं होता है। आप सेल्फ स्टडी के लिए भी घर से बाहर रह सकते हो, जरूरी नहीं है ना दिल्ली जाके रहो। आपके घर के आसपास जो भी छोटा मोटा शहर हो जहां पे आप सिंपल तीन चार दो हजार के रेंट पे रह के रह सकते हो, जाओ वहां रहो। मेरे कहने का मतलब है अपने आप को ऐसे लोगों से दूर करो जो आपके पास नेगेटिव वाइब्स लेके आ रहे हैं। उन लोगों से मतलब रखना अपने प्रिपरेशन तक कम से कम बंद रखो। जितने लोग आपके, देखो होता है ना कि एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है, वही वाली बात है। अगर आप अच्छे लोगों के एनर्जी के साथ रहोगे आपको अच्छा फील होगा, आप अच्छी सोचोगे, आप अच्छी पढ़ाई करोगे। आप गधों के बीच में रहोगे आप गधे बन जाओगे। ठीक है, क्यों लोग दिल्ली जाके तैयारी करते हैं या क्यों लोग शहरों में जाके तैयारी करते हैं जहाँ पे और स्टूडेंट्स रहते हैं, जैसे कि इलाहाबाद में हम देखते हैं, लखनऊ में हम देखते हैं बच्चे आते हैं, दिल्ली में लोग जाते हैं, और भी आपके छोटे-छोटे जहां भी शहर होंगे वहां पे कोई ना कोई एजुकेशन हब होता है, वहां लोग जाते हैं। इट डज नॉट मैटर कि वहां पे यूपीएससी की तैयारी हो रही है, क्या हो रही है, बच्चे होने चाहिए, पढ़ाई होनी चाहिए। बगल वाले रूम में आप देख रहे हो लड़का पढ़ रहा है, आपका ही मोटिवेशन होगा। घर में आप देख रहे हो कि भैया दिन भर क्रिकेट चल रहा है, आपका ही मोटिवेशन होगा क्रिकेट खेलने का, आपका मोटिवेशन होगा गाली गलौज करने का। आप देख रहे हो बगल में आवारागर्दी चल रही है, आपका मोटिवेशन होगा आवारागर्दी करने का। आप देख रहे हो आपके अड़ोसी पड़ोसी वाले पढ़ाई कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, आपका मोटिवेशन होगा पढ़ाई करने का। तो अगर आप घर से बाहर नहीं जा पा रहे हो कोई बात नहीं, तब भी आपको लोग ऐसा बोल रहे हैं कोई बात नहीं। परिवार वाले भी बोलते हैं भाई, सबसे ज्यादा प्रॉब्लम तो वहीं आ जाती है जब अपने बोलने लग जाते हैं, बट ठीक है यार, उनको भी समस्या है, उनको भी लोग बोल रहे हैं तो परेशान होकर आपके साथ बोल रहे हैं। आपका एक ही सॉल्यूशन है, आप उन सबकी बातों को इग्नोर करना शुरू कर दीजिए। इतना आसान नहीं होता है, पता है, बट अगर आप ये आदत डाल लोगे, सात से आठ दिन में आदत डल जाएगी, फिर उस चीज को आपको फर्क पड़ना ही बंद हो जाएगा। बिलीव मी, अगर सिलेक्शन होता है अगर होता है, वहां नहीं होगा तो कहीं ना कहीं तो होगा। मैं कह रहा हूं यूपीएससी निकला, यूपीएससी निकला तो स्टेट पीएससी निकलेगा, स्टेट पीएससी निकलेगा तो ट्रिपल एससी निकलेगा, लेखपाल निकलेगा, बहुत एग्जाम है दुनिया भर में, पचास एग्जाम है। दो तीन साल अच्छे से दो यूपीएससी नहीं होता है तो इतने एग्जाम्स है ना, कहीं ना कहीं तुम निकाल के सेलेक्ट हो जाओगे। सबसे पहले वही लोग आएंगे तुम्हारे घर में, बोलेंगे भाई ये तो बहुत मेहनत करता था, उस लड़के ने तो अपना शरीर गरा लिया, उस लड़के ने तो अपना ये कर लिया। तो इन सब के चक्करों में मत फंसो, मेहनत करो, डट के रहो, एक दिन सफलता आपको चूमेगी और ये लोग अपने आप चुप हो जाएंगे, ठीक है, दैट्स इट। चलिए ठीक है, तो let's end this session today, see you tomorrow at six thirty A M. मेरी इसी क्लास की एक रिवीजन क्लास होती है, करंट Unacademy की एक नया चैनल अभी बना है, वर्ल्ड अफेयर्स UPSC CSE, तो मैं उसके लिंक पे भी टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, अगर किसी को देखनी हो, रिवाइज होगा काइंड ऑफ, तो आ जाना, है ना। वो थोड़ा शॉर्ट में रहता है, वहाँ पे हम उसको शॉर्ट में करने की कोशिश करते हैं, तो देखना मन करे तो, ठीक है। चलो टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, सी यू टुमारो।